नमस्कार दोस्तों, Story By Rakesh में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं मूवी Dunki का रिव्यू करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि Dunki का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है। देखिए, Dunki जो वर्ड है वो पंजाब में यूज किया जाता है और इसका मतलब है इलीगल तरीके से, गलत तरीके से दूसरी कंट्रीज में जाना। तो पंजाब के बॉर्डर हो गया या गुजरात के बॉर्डर से जब लोग यूएस, कनाडा या यूके जाते हैं तो इस इलीगल प्रोसेस को हम कहते हैं Dunki. ओके, और इस कंसेप्ट पे शायद ही मैंने कोई मूवी आज तक देखी थी। तो Rajkumar Hirani जी ने बहुत ही अच्छे सब्जेक्ट को उठाया और इस पे लोगों को जागरूक करने के लिए कि Dunki एग्जैक्टली क्या होता है और कितने समय से ये चीज़ें यूज की जा रही है, उसके बारे में एक पूरा प्रॉपर एक पूरी मूवी इन्होंने बनाई। जो स्टार कास्ट है वो काफ़ी अच्छा है। इसमें Shahrukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Boman Irani, Vikram Kochhar और Anil Grover प्रमुख भूमिका में नजर आते हैं। और तो स्टार कास्ट तो हमारा काफ़ी अच्छा है। तो अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले कि अच्छी चीज़ें इस मूवी में मुझे क्या-क्या लगी। तो सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे इस मूवी में लगी वो है Shahrukh Khan की एक्टिंग। जी हाँ, Shahrukh Khan ने बहुत ही क्लासिक एक्टिंग की है और आपको पता ही है कि Shahrukh Khan को जिस तरीके का भी स्क्रिप्ट पकड़ाया जाता है वो उस स्क्रिप्ट में बिल्कुल मिल जाते हैं। और चाहे वो देवदास मूवी हो, चाहे रिसेंटली वो जवान मूवी हो, पठान हो, आप देख सकते हो इतने एज होने के बाद भी वो परफेक्ट एक्टिंग करते हैं। दूसरी जो अच्छी चीज़ मुझे इस मूवी की लगी वो था इस मूवी का ओवरऑल कंसेप्ट। ओवरऑल कंसेप्ट जो था बहुत ही अच्छा था। लोगों तक ये जानकारी जाने के लिए कि Dunki एग्जैक्टली क्या है, कितने लोग Dunki के चक्कर में मारे गए हैं, वो सारी चीज़ें इस मूवी में दिखाई गई है। और कैसे यूएस जाने के बाद, यूके जाने के बाद लोगों की ज़िंदगी कैसी हो जाती है, इन सब के बारे में भी काफ़ी अच्छे से मूवी में बताया गया है। तो ओवरऑल जो कंसेप्ट है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तो that is positive for this movie. Third जो हमारा है वो है Vicky Kaushal की जो छोटा सा, मतलब कह सकते हैं छोटा सा रोल है, बहुत बड़ा रोल नहीं कहूँगा, लेकिन जितना भी उन्होंने जो रोल उनको मिला है उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से दिल से किया है। और जो नेक्स्ट मुझे जो चीज़ इसमें अच्छी लगी वो थी Vikram Kochhar जो सरदार जी बने हैं, उनकी एक्टिंग। जितनी बार भी उन्होंने जो डायलॉग्स की डिलीवरी दी है उसमें इतना फन आता है, मूवी देखते ही आपका मन लाइट वेट हो जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है। उन्होंने जो सरदार जी की एक्टिंग की है ऑसम। और बहुत ही बड़े कास्ट के साथ इन्होंने काम किया है, Shahrukh Khan वगैरह के साथ। तो डेफिनेटली एक प्रेशर होता है कि अच्छे एक्टर्स के साथ काम करके आपको परफॉर्मेंस अच्छा देना। इस चीज़ में Vikram Kochhar बहुत ही अच्छे से खड़े उतरते हैं। इसके बाद बाकी ओवरऑल चीज़ें, storyline और ये सब चीज़ें मुझे एवरेज लगी। और जिस तरीके से Rajkumar Hirani से एक्सपेक्ट किया जाता है वो शायद कहीं ना कहीं वो चीज़ें मिस हो गई है।
तो अब चलिए मैं बात करता हूँ कि इस मूवी में क्या-क्या मुझे नेगेटिव लगा। सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ कि देखिए इतना अच्छा स्टार कास्ट था, लेकिन उस स्टार कास्ट को अच्छे से राजकुमार जी ने यूज नहीं किया। एग्जाम्पल के तौर पे मैं Boman Irani की बात करता हूँ। देखिए Boman Irani मुन्ना भाई एमबीबीएस में थे, उसके सेकेंड पार्ट में भी थे, और वहाँ पे आपने देखा था कि Boman Irani की जो एक्टिंग थी वो इस लेवल की थी, राइट, टॉप लेवल की थी। लेकिन Boman Irani को जो यहाँ पर जो कैरेक्टर पकड़ाया गया, जितना रोल उनको दिया गया, जो स्क्रिप्ट्स थे, लाइंस थे, दैट वाज ऑलमोस्ट एवरेज और बिल्कुल मज़ा नहीं आया। कोई मूवी देखने के बाद कोई ऐसा इंप्रेशन नहीं बना कि भाई Boman Irani को मैं आज याद करूं कि भाई या क्या एक्टिंग की थी, अ, Dunki मूवी में। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगा कि शायद स्क्रिप्ट थोड़ी सी अच्छी बनाई जा सकती थी Boman Irani को लेकर, क्योंकि Boman Irani एक बहुत ही फैंटास्टिक एक्टर है और मूवी के लेवल को कहाँ से कहाँ पहुँचा सकते हैं ये मुन्ना भाई एमबीबीएस में आपने देखा हुआ है। नेक्स्ट जो मुझे चीज़ अच्छी नहीं लगी, अ, जैसे Taapsee Pannu की जो एक्टिंग थी वो एवरेज मुझे लगी। फिर Anil Grover भी जो थे उन्होंने भी सो सो, अ, काम किया है, that was not very good. अ, तो ओवरऑल फिर जो storyline है, जिस तरीके से सारे लोग यूके में मिलते हैं, वो स्टार्टिंग में तो अच्छा लगा, लेकिन बीच में मूवी थोड़ी सी बोरिंग हो गई। तो मूवी में अच्छा कंसेप्ट होने के बावजूद मूवी को अच्छे तरीके से डिलीवर नहीं किया गया। मूवी कुछ और एक अलग लेवल पे बनाई जा सकती थी। इस मूवी को थोड़ा सा ज़्यादा रियलिस्टिक बनाया जा सकता था। फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ, Shahrukh Khan Taapsee Pannu को जब बूढ़े हो जाते हैं तब जाके प्रपोज करते हैं, ये थोड़ा सा ड्रामेटिक लगा। मतलब I know it could be possible, but, uh, जिस तरीके से कई बार, और Taapsee Pannu भी, uh, शायद, uh, जानते हुए भी, uh, Shahrukh Khan को प्रपोज नहीं कर पाती है, तो ये थोड़ा सा अजीब सा लगा, बट, uh, ओवरऑल ठीक ठीक था। तो ओवरऑल दोस्तों मूवी मुझे ओके ओके लगी और, और Shahrukh Khan की काफ़ी अच्छी एक्टिंग के बावजूद मैं इस मूवी से पूरी तरह सेटिस्फाइड नहीं हूँ और मेरे हिसाब से इस मूवी की आउट ऑफ फाइव थ्री पॉइंट टू रेटिंग मैं इसको दे, दे पाऊँगा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करके शेयर कर सकते हैं। चलिए मिलता हूँ अगली वीडियो में। जय हिंद।